फ्रेंड्स नमस्कार, मैं हूं आपका फ्रेंड कमल नंदलाल और मैं आप सभी दर्शकों का welcome करता हूं आप ही के अपने चैनल कमल नंदलाल पर, यूट्यूब, फेसबुक और आईजीटीवी नेटवर्क पर। फ्रेंड्स, हम आपके लिए लेकर आए हैं कमल नंदलाल का राशिफल। इस राशिफल में बात करेंगे मेष से लेकर मीन राशि के राशिफल के साथ ही साथ आपको बताएंगे राशि अनुसार कुछ सिंपल से उपाय, राशि अनुसार ही आपका लकी नंबर और लकी कलर भी, पंचांग बताएंगे, दिशाशूल की जानकारी देंगे, साथ साथ आपको ये भी बताएंगे सभी राशि वाले क्या करें और क्या ना करें। और राशिफल के आखिर में आपको बताएंगे एक ऐसा स्पेशल उपाय जो आपके जीवन की किसी खास प्रॉब्लम को आसानी से दूर कर देगा, चुटकी में दूर कर देगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं राशिफल की पंचांग के साथ में। तो दिन है बुधवार का, तारीख है 15 नवंबर 2023, कार्तिक शुक्ल द्वितीया पर चंद्रमा वृश्चिक राशि और ज्येष्ठा नक्षत्र में रहेंगे। दिन का लकी नंबर रहेगा सिक्स, लकी कलर रहेगा पिंक, लकी डायरेक्शन जो रहेगी वो रहेगी साउथ ईस्ट। राहु काल रहेगा दोपहर को 12 बजे से लेकर डेढ़ बजे तक का दिन का सबसे शुभ मुहूर्त रहेगा। शाम को साढ़े पाँच बजे से लेके शाम को साढ़े सात बजे तक का ये विशेष चंद्रमा के उदय का, चंद्रमा के पूजन का और चंद्र दर्शन का विशेष मुहूर्त है। और आपको बता दूं कि इस दिन विशेष क्या है, ध्वांश योग है और कार्तिक चंद्र दर्शन पर्व है। बड़ा खास दिन है चंद्रमा के दर्शन का, चंद्रमा के पूजन का। और आपको स्पेशल उपाय में ये बताएंगे आज कि कैसे भगवान चंद्रमा की कृपा से सौभाग्य की प्राप्ति होगी। उसके लिए राशिफल को आखिर तक देखेगा। साथ साथ आपको ये भी बता दूं कि दिशाशूल जो है वो उत्तर दिशा में रहेगा, इसलिए उत्तर दिशा की यात्रा करने से बचें। अगर यात्रा करना ज़रूरी हो तो थोड़ी सी मिश्री खाकर घर से निकलें। तो चलिए अब शुरुआत करते हैं राशिफल की। पहली राशि मेष यानी एरीज के साथ में। मेष राशि वालों, मन अकारण उदास रहेगा, हर काम को सोच समझ करके करें। भाई बहनों से विवाद के योग हैं। शाम में दोस्तों के साथ में पार्टी करेंगे। धार्मिक यात्रा के योग हैं। उपाय ये करेंगे सोने के आभूषण पहने, शुभ अंक छह रहेगा, शुभ रंग रहेगा गुलाबी। दूसरी राशि वृष यानी कि टॉरस की बात करेंगे। संबंधों के कारण समझौता करेंगे। कानूनी मामलों में उलझने के योग हैं। मन में निराशा रहेगी। आर्थिक मामले सुलझेंगे। कारोबार में नई तकनीक से लाभ होगा। उपाय ये करें कि सुरमे का इस्तेमाल करें। शुभ अंक तीन रहेगा, शुभ रंग रहेगा पीला। तीसरी राशि मिथुन यानी जमुना की बात करेंगे। प्रियजन से भेंट होगी। कार्यस्थल पर महत्व बढ़ेगा। निवास की समस्या हल होगी। ऋण संबंधित मामले जल्द निपटेंगे। वाहन सुख में वृद्धि के योग हैं। उपाय ये करें कि काजल का इस्तेमाल करें। शुभ अंक दो रहेगा, शुभ रंग रहेगा सफेद। चौथी राशि कर्क यानी कि कैंसर की बात करेंगे। दूसरों के विवादों में दखल अंदाजी देने से बचें। मानसिक तनाव के कारण स्वभाव में हताशा रहेगी। आकस्मिक यात्रा के योग हैं। बड़े धन लाभ के योग हैं। उपाय ये करें कि हल्दी के उपटन का इस्तेमाल करें। शुभ अंक आठ रहेगा, शुभ रंग रहेगा काला। पांचवी राशि सिंह यानी कि लियो की बात करेंगे। करियर में बेहतरी के प्रस्ताव मिलेंगे। नौकरी की समस्या हल होगी। सहकर्मियों से वाद विवाद के योग हैं। पारिवारिक सदस्य विरोध करेंगे। झूठे आरोपों से बचें। उपाय ये करेंगे सिंदूर का इस्तेमाल करें। शुभ अंक सात रहेगा, शुभ रंग रहेगा सिलेटी। छठी राशि कन्या यानी कि वर्गों की बात करेंगे। शारीरिक कष्ट के योग हैं। प्रियजन से मुलाकात होगी। संतान से सुख की प्राप्ति होगी। पिता के साथ में समय व्यतीत करेंगे। गाड़ी खरीदने के योग हैं। उपाय ये करें कि चंदन के इत्र का इस्तेमाल करें। शुभ अंक दो रहेगा, शुभ रंग रहेगा सफेद।
सातवीं राशि तुला यानी कि लिब्रा की बात करेंगे। लंबे समय से चल रहे विवाद सुलझेंगे, नई जिम्मेदारी मिलेगी, शत्रु खुलकर विरोध करेंगे, कार्यक्षेत्र में आलोचना झेलनी पड़ेगी, आय के नए स्रोत बनेंगे। उपाय ये करें कि मेहंदी का इस्तेमाल करें, शुभ अंक तीन रहेगा, शुभ रंग रहेगा पीला। आठवीं राशि वृश्चिक यानी कि स्कॉर्पियो की बात करेंगे। कामकाज में धीमी शुरुआत होगी, कार्यों में सफलता मिलेगी, व्यापार में विस्तार होगा, अवसरों का भरपूर लाभ ले पाएंगे, कामकाज उत्तम रहने के योग हैं। उपाय ये करेंगे चांदी के आभूषण पहने, शुभ अंक छह रहेगा, शुभ रंग रहेगा गुलाबी। नवी राशि धनु यानी कि सेजिटेरियस की बात करेंगे। सेहत नरम रहेगी, समय की सार्थकता पर ध्यान दें, व्यापार में विस्तार के लिए निवेश करेंगे, पारिवारिक विवाद के योग हैं, आकस्मिक धन लाभ की भी संभावना है। उपाय ये करें कि कुमकुम का इस्तेमाल करें, शुभ अंक नौ रहेगा, शुभ रंग रहेगा नारंगी। दसवीं राशि मकर यानी कि कैप्रिकॉर्न की बात करेंगे। जीवन साथी से बहसबाजी की संभावना है, शांति से समय व्यतीत करें, छोटी सी बात से बड़ा बतंगड़ बनने की संभावना है, इसलिए संभल कर रहे हैं। आर्थिक लाभ होगा, रुके हुए काम जो हैं वो समय पर पूरे होंगे। उपाय ये करें कि हरे रंग के कपड़े पहने, शुभ अंक पाँच रहेगा, शुभ रंग रहेगा हरा। ग्यारहवीं राशि कुंभ यानी कि एक्वेरियस की बात करेंगे। दफ्तर में अधिकारियों से मतभेद की संभावना है, सुख सुविधाओं पर खर्चा करेंगे, परिजनों का सहयोग मिलेगा, संबंधों में मधुरता बनी रहेगी, न्याय पक्ष जो है वो मजबूत रहेगा। उपाय ये करें कि सफ़ेद चंदन का इस्तेमाल करें, शुभ अंक पाँच रहेगा, शुभ रंग रहेगा हरा। बारहवीं राशि मीन यानी पाइसिस की बात करेंगे। संपत्ति के क्रय विक्रय की योजना बनाएंगे, माता की सेहत नरम रहेगी, दाम्पत्य आनंदमय रहेगा, नए संपर्कों से लाभ होने के योग हैं, निवेश से बड़ा लाभ होगा। उपाय ये करें कि लाल चंदन का इस्तेमाल करें, शुभ अंक नौ रहेगा, शुभ रंग रहेगा नारंगी। तो दोस्तों अब समय है आज ये जानने का कि सभी राशि वाले क्या करें और क्या ना करें। सबसे पहले बात करेंगे सफलता पाने के लिए सभी राशि वाले क्या करें। तो देखिए, चंद्रमा का पूजन करें, चंद्रमा पर सफ़ेद फूल चढ़ाएं, देवी दुर्गा पर मिश्री से बने मिष्ठान चढ़ाएं, गरीब कन्या को हरे मूंग दान करें, मूंग और पिस्ता का सेवन करना शुभ रहेगा, मिश्री क्रॉकरी घी खरीदना शुभ रहेगा, चीड़ का पेड़ लगाना शुभ रहेगा, ईशान दिशा की यात्रा शुभ रहेगी। अब बात कर लेते हैं असफलता से बचने के लिए क्या न करें। तो देखिए, शाम के समय घर में अंधेरा ना रखें, किसी भी महिला का मजाक ना उड़ाएं, नारंगी रंग के कपड़े ना पहनें, गर्म चीज़ों का सेवन ना करें, कटेरी फल का दान और उपयोग ना करें, उत्तर दिशा की यात्रा ना करें। तो दोस्तों अब समय है आज के स्पेशल उपाय का, वो स्पेशल उपाय जो सौभाग्य की प्राप्ति करवाएगा। देखिए, खास दिन है, ये दिन है कार्तिक शुक्ल पक्ष की द्वितीया का। ऐसे में विशेष रूप से विधान है चंद्रमा के दर्शन और पूजन का, क्योंकि कार्तिक चंद्र दर्शन पर्व है। ऐसे में क्या करें, सौभाग्य की प्राप्ति के लिए चंद्रमा का दर्शन करें, उनका पूजन करें और चंद्रदेव पर चांदी का सिक्का चढ़ाएं, छोटा सा ही सही, और उसे अपने तिजोरी में स्थापित कर लें। और इस पूरे प्रयोग में एक विशेष मंत्र का जाप करें, ओम सौम्य जनकाय नमः। आश्वस्त करता हूं आपको सौभाग्य की निश्चित प्राप्ति होगी। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, कल आपसे फिर मुलाकात होगी। इजाजत दीजिए, नमस्कार, नमः शिवाय।